Welcome to my channel Ranjeet Kaur Adlakha. I am here to help you to know that we all are creators and we can create our life as we want it to be. Um, ये बात हम बहुत बारी करते हैं कि we all are creators and we can create our life as we want it to be लेकिन कैसे पता चले कि हम क्रिएटर्स हैं इसका कैसे सबूत मिले कि हम खुद अपनी life के क्रिएटर्स हैं। तो आपकी इसी इसी एक कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए मैं एक स्टोरी लेके आई हूँ। बहुत छोटी सी स्टोरी है तीन बंदे हैं। एक बंदा ऐसा है जो भगवान जी एक दिन डिसाइड करते हैं कि मैं जाता हूँ नीचे और जो मुझसे जो मांग, मैं उनकी सारी इच्छाओं को पूरा करूँगा। तो वो पहले बंदे के पास जाते हैं, पहले बंदे से पूछते हैं कि तुम्हें क्या चाहिए? तो वो कहता है कि मुझे ये प्रॉब्लम चल रही है आजकल और मैं इससे इतना परेशान हूँ कि मेरी तो ज़िंदगी इस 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 प्रॉब्लम ने ख़राब कर दी है। तो आप इसको सॉल्व कर दो। तो बाकी मुझे और कुछ नहीं चाहिए, ये ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो मेरी ज़िंदगी सफल हो जाए। तो भगवान ने कहा तथास्तु, और भगवान वहाँ से चले गए। फिर वो दूसरे बंदे के पास गए जो कि अच्छा घर था, उसका खाता पीता बंदा था, तो उससे पूछा कि तुझे क्या चाहिए? तो उसने बोला कि मुझे आ, मेरे पास अभी घर है अच्छा है, बट मुझे और थोड़ा बड़ा घर चाहिए, और गाड़ी है अच्छी है, बट और अच्छी और बड़ी गाड़ी हो जाए तो अच्छा है, एक अच्छा life पार्टनर मिल जाए जिसके पास साथ मैं अपनी ज़िंदगी बिता लूँ तो बस बढ़िया है मेरे लिए तो हमेशा। तो वो मांगना भी चाह रहा था, लेकिन उसको लग रहा था ऐसा ना लगे कि भगवान जी को ये लगे कि मैं लालची हूँ या मुझे इतना सब तो है, इसको देखो फिर भी क्या पड़ी हुई है, इसको और चीज़ें चाहिए। तो वो बस इतना ही मांग के उसने कहा आप इतना ही दे दो, मेरे लिए इतना ही बहुत है। तो भगवान ने उसको भी तथास्तु कहा और भगवान आगे चले। जब भगवान आगे गए तीसरे बंदे के पास तो उन्होंने पूछा भाई तेरे को क्या चाहिए? तो उसने कहा कि मेरे को तो सब कुछ चाहिए, मुझे मेरे पास बहुत पैसा है लेकिन मुझे और चाहिए, मेरे पास एक दो चार घर हैं लेकिन मुझे अभी और चाहिए क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं आ, लोगों को हेल्प करूँ। मैं इस कंट्री से दूसरी कंट्री जाता हूँ तो वहाँ पे मुझे होटलों में रहना पड़ता है जो मुझे पसंद नहीं है, तो मैं चाहता हूँ मेरा घर वहाँ पे भी होना चाहिए। अब घर है तो उसको संभालने के लिए नौकर चाकर भी चाहिए। देखो एम्प्लॉयमेंट इतना ख़राब है आजकल, लोगों के पास नौकरियाँ नहीं है, तो कम से कम मुझे इतना पैसा दो कि मैं दो चार हज़ार लोगों को नौकरी दे सकूँ और उनका घर पाल सकूँ। और इन सब चीज़ों को एंजॉय करने के लिए हेल्थ तो बहुत ज़रूरी है, तो मुझे अच्छी हेल्थ भी चाहिए। अब इस पैसे, इतना पैसा अगर आप दोगे तो दिमाग भी चाहिए, बुद्धि भी चाहिए उस चीज़ को चलाने के लिए, तो मुझे बुद्धि भी चाहिए। बुद्धि के साथ अगर आप दोगे, अगर मेरी बुद्धि और मेरी हैबिट्स ख़राब हों तो, तो भी काम नहीं चलेगा। तो मेरी हैबिट्स भी हमेशा अच्छे रखना, मुझे हमेशा याद करा देना कि मुझे आपको thank you करना है। और मेरा मान सम्मान भी होना चाहिए, लोग मेरी बात को माने, ये सब चीज़ें भी मुझे चाहिए। और मेरे दोस्त भी अच्छे होने चाहिए, जो मेरी संगत में लोग आए वो भी अच्छे होने चाहिए और जिनसे मैं दोस्ती करना चाहूँ वो भी अच्छे होने चाहिए। उसने इतनी लंबी लिस्ट भगवान जी को सुना दी, भगवान जी सुनते रहे। फिर उसमें उसने लास्ट में बोला कि देखो अगर मैं कुछ भूल गया हूँ तो वो आप अपनी तरफ से भी ऐड कर देना, क्योंकि हो सकता है ना कि मैं कुछ भूल गया हूँ तो आपको और कुछ देना हो मुझे, तो आप वो भी दे देना, मैं सबके लिए तैयार हूँ, मुझे सब चीज़ें चाहिए। तो भगवान ने कहा तथास्तु, और बस काम शुरू हो गया। उसकी लाइन लग गई, जो जो चीज़ें उसने बोली थी वो सारी चीज़ें एक के बाद एक के बाद उसके पास आने लग गई। अब आप इस स्टोरी को सुन के आपको क्या लगता है कि क्या आप अपनी ज़िंदगी के क्रिएटर हो? क्या आप अपनी ज़िंदगी खुद क्रिएट करते हो? ऑफ कोर्स आपकी जैसी सोच होती है और उसके साथ आपका जितना ट्रस्ट होता है उस ऊपर वाले पे, आप ये देखो कि पहले बंदे को लगा कि भगवान के पास पता नहीं भगवान मैं इतना परेशान हूँ, भगवान और कितना परेशान होगा आजकल की प्रॉब्लम्स को देख के, तो बस इतना सा ही काम कर दे तो उतना भी बहुत है। और उसने खुद का भी टाइम वेस्ट किया और उसने भगवान जी का भी टाइम वेस्ट किया, उसने यानी कुछ भी नहीं मांगा। प्रॉब्लम्स तो आती जाती रहती हैं और वो हमें लेसन ही सिखाती हैं, और अगर वो हमारी life में है तो उसको सॉल्व करने में अगर हम उसको एक चैलेंज की तरह लें और उसको सॉल्व करें तो हमें अपनी ज़िंदगी का भी मज़ा आता है। बट चलो ठीक है, दूसरे के पास गए तो दूसरे को ये लगा कि भाई पता नहीं अब क्या दे पाएंगे नहीं दे पाएंगे, चलो इतना ही मांग लेता हूँ। तीसरे बंदे को भगवान की, भगवान के ऊपर पूरा ट्रस्ट भी था, पूरा फेथ भी था और उसको भगवान जी की पावर्स का भी पता था कि उनके हाथ में कितनी पावर्स होती हैं। इसीलिए उसने किसी चीज़ को नहीं छोड़ा। उसने ब्यूटी से लेके, हेल्थ से लेके, पैसे से लेके, घर से लेके, नौकर चाकर से लेके सारी चीज़ें मांग डाली कि उसको पता है कि इतनी, इतने बड़े, इतने बड़े ब्रह्मांड में से अगर वो उसको इतनी सी चीज़ें दे भी देंगे तो उनका तो कुछ नहीं होने वाला, लेकिन हाँ इसकी ज़िंदगी संवर जाएगी। उसको ट्रस्ट था, उसको फेथ था इस चीज़ का, इसलिए उसने ऊपर वाले से वो सब चीज़ें मांगी और उसको मिल गई, क्योंकि ऊपर वाले ने तो सिर्फ तथास्तु ही कहना है। और आपने ये चीज़ बहुत किताबों में, बहुत ग्रंथों में पढ़ा होगा कि मन की गरीबी ही सबसे बड़ी गरीबी है। अगर आप मन से ही नहीं सोच सकते, अगर आप भगवान आपके सामने खड़े हों तो भी आप ये नहीं सोच सकते कि आपको चाहिए क्या। मतलब ज़िंदगी को खुशहाल बनाने के लिए, हैप्पी बनाने के लिए, इसको फुल तरीके से जीने के लिए आपको चाहिए क्या, तो वो तो वो साक्षात भी आके खड़े हो जाएं तो आप उनसे आ, वो चीज़ नहीं ले सकते जो कि आपकी ज़िंदगी को अच्छा कर दे। तो बहुत बड़ी बात है ये कि हमको पहले तो ऊपर वाले की क्षमता पे ट्रस्ट होना चाहिए और हमें उनसे मांगते हुए कभी झिझकना नहीं चाहिए और हमें हमेशा मांगना चाहिए कि मुझे ये चीज़ चाहिए, मुझे ये दे दो।
अगर हम उनसे मांगते ही नहीं हैं तो तो फिर है ही नहीं है ना। अगर बच्चा रोता नहीं है तो माँ भी उसको दूध काम में लगी रहती है, जब वो रोता है तभी आती है और उसको दूध पिला के जाती है। तो ऊपर वाला भी ऐसा है, वो he is busy very busy. तो लेकिन अगर आप उनसे कहो कि मुझे ये दे दो तो वो दे देते हैं, फटाफट दे देते हैं। पहली बात मांगना है, दूसरी बात उसमें ट्रस्ट कितना है। अगर ट्रस्ट इतना ही है कि भाई एक घर है एक और दे दो, तो you don't have trust. आप देख रहे हो इंटेंसिटी क्या है ट्रस्ट की। जो तीसरा बंदा है उसको हंड्रेड परसेंट ट्रस्ट है कि एक क्या मैं हज़ार क्या मैं लाख क्या मैं करोड़ भी मांगूँगा, ऊपर वाले में इतनी क्षमता है और वो इतना बड़ा है और वो इतना ग्रैंड है कि वो मेरी सारी चीज़ों को एक एक वर्ड से ही पूरी कर देगा। तो उसने उसी उसी उस फेथ को, उस ट्रस्ट को और बढ़ाया और उसने अपनी ज़िंदगी में भी हर चीज़ को पा लिया। तो ट्रस्ट का होना बहुत ज़रूरी है। और तीसरी चीज़ जो आती है कि हमको मांगना क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप भगवान के सामने जाके प्रेयर कर रहे हो कि भगवान जी मुझे अच्छा पति दिलवा दो या मेरी शादी ऐसे बंदे से करवा दो जो बहुत अच्छा हो, लेकिन वह शराब नहीं पीना चाहिए, तो क्या आप सही मांग रहे हो? अगर आपने ऐसे बहुत लोगों को देखा होगा जिन्होंने ये प्रेयर की होगी और उनको वही बंदा मिला होगा जो शराब पीता होगा। तो आप क्या मांग रहे हो इसके लिए आपको पता होना बहुत ज़रूरी है इस चीज़ का कि हम जो चीज़ मांगते हैं, देखो अगर जब जब अर्जुन से ये बात बोली गई थी, आपको ये स्टोरी हम सबको पता है, जैसे कि जब अर्जुन से बोला गया था कि वो सामने पेड़ पे चिड़िया बैठी है, तुम्हें क्या नज़र आ रहा है, तो अर्जुन का यही आंसर था कि मुझे उसकी आँख नज़र आ रही है, क्योंकि उसका फोकस कहाँ था, उसकी आँख पे। तो उसको वही दिख रहा था और उसने उसी पे टारगेट किया और उसने उस अपने उस टेस्ट को बहुत अच्छे से पास किया। आपने एक आदमी की इमेज बनाई है अपने आगे, उसमें सारी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, लेकिन आपका फोकस कहाँ है कि वो शराब ना पीता हो। तो जिस चीज़ पे हमारा फोकस होता है वही चीज़ ग्रो करती है, बेशक वो positive हो या नेगेटिव हो। तो अपना फोकस हमको क्या करना है, वो शराब पीता है इसको तो एकदम नील कर देना है, उसकी अच्छी चीज़ों को फोकस करना है। जब हम उसकी अच्छी चीज़ों को फोकस करते हैं तो जो चीज़ ऐसी है जो हमें नहीं चाहिए अपनी ज़िंदगी में वो आती ही नहीं है। बट हमारे साथ मोस्टली क्या होता है कि हम फोकस कर रहे होते हैं उसकी नेगेटिव क्वालिटीज़ पे कि ये ना मिले, बाकी जैसा भी होगा मैं मैनेज कर लूँगी, बट मुझे ये दो चीज़ें नहीं चाहिए। It means your focus is on that two points. तो हम नहीं चाहते उस चीज़ को, फिर भी हम अपनी life में उसी चीज़ को इनवाइट कर रहे होते हैं बार बार जब भी हमारे से उस बारे में बात होती है। तो दिस इज़ एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट कि आपको जो चाहिए अपनी life में आप उस पे फोकस करो बजाय उस चीज़ के जो आपको नहीं चाहिए। तो तीसरी चीज़ हो गई कि अब हमें मांगना कैसे है। तो आई थिंक इस स्टोरी से और इस वीडियो से आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि हम क्रिएटर, हम अपनी life के क्रिएटर्स कैसे हैं। क्योंकि हम जब मांगने जाते हैं, हम ऊपर वाले से ही मांगते हैं, इस Universe से मांगते हैं और वो हमारी सारी इच्छाएं पूरी करता है। अगर हम नहीं मांगेंगे तो वो हमें नहीं देगा, क्योंकि उसको लगेगा कि you are happy at your place. तो मांगना सीखिए, मांगने सीखने के साथ उसके अंदर फेथ रखिए कि वो तो मैजिक्स करता है, he is a creator of magic. कुछ भी हो, कैसे भी हो, वो अगर मैंने मांगा है तो वो मुझे देगा ही देगा। ये एक मैजिक, जो लॉजिक से आप जब मैजिक की तरफ शिफ्ट कर जाते हो तो वैसे ही आपकी ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ों के अंदर बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट्स आने लगते हैं। और तीसरी बात क्या है कि आपको मांगना क्या है, आपको किस तरीके से मांगना है, आपको पता होना चाहिए कि आपने मांगना क्या है और आप उसी चीज़ के ऊपर फोकस्ड हो कि मुझे ज़िंदगी में ये ये चीज़ें चाहिए। और आप ऐसा करके देखो, आपकी life में hundred ten percent sure changes आएंगे। I wish, I hope, I pray कि ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव हो और आप इसका भरपूर यूज़ कर सकें, अपने आप को क्रिएटर मान के अपनी ज़िंदगी को खुद लिखने का करेज जुटा सकें और भगवान से हर उस चीज़ को मांगने की क्षमता रखें, हर उस चीज़ को रिसीव करने के लिए रेडी हो जाएं जो आप अपनी ज़िंदगी में चाहते हैं। एंड आई, आई बिलीव कि आप अगर इसको यूज़ करेंगे, उस, उस ऊपर वाले को अपने सामने रख के उनसे वो चीज़ मांगेंगे जो आप चाहते हैं मांग, अ, अपनी life में लाना, तो आपकी वो सभी प्रेयर ज़रूर सुनी जाएंगी और आपको वो सारी चीज़ें ज़रूर मिलेंगी जो आप डिज़र्व करते हो एक अच्छी ज़िंदगी जीने के लिए। फिर मिलती हूँ दूसरी वीडियो के साथ। Till then take care, bye.